सो हेलो एवरीवन, मैं अंशुल गुप्ता आप सभी का स्वागत करता हूं criss cross classes में। और आज हम बात करने जा रहे हैं अपने क्लास ट्वेल्थ की समाजशास्त्र यानी कि Sociology का चैप्टर नंबर छः। ठीक है, चैप्टर का नाम है सांस्कृतिक विविधता की चुनौतियां। पार्ट वन होने वाला है इस वीडियो का। ये वीडियो आपको दो पार्ट्स के अंदर मिलेगी, दो पार्ट्स में हम पूरा चैप्टर डिस्कस करेंगे। ठीक है, दूसरे पार्ट का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में हमेशा की तरह मिल जाएगा। सभी के सभी नोट्स, ठीक है, साथ ही साथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, क्विजेज और अदर कंटेंट, चाहे वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो, लास्ट ईयर पेपर हो वगैरह, सब कुछ आपको हमारी website criss cross classes dot com पे मिल जाएगा। तो आप आराम से जाकर गूगल पे सर्च कर सकते हैं criss cross classes dot com, या फिर नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करके भी ये सब चीज़ें एक्सेस कर सकते हैं। तो फटाफट से चैप्टर शुरू करते हैं कि चैप्टर में हमें पढ़ना क्या है। तो देखिए, जैसा कि मैंने आपसे बोला कि दो पार्ट्स के अंदर वीडियो है, तो पहले पार्ट के अंदर हम ये सारे टॉपिक्स डिस्कस करने वाले हैं, हमारा पहला पार्ट होगा, और इसके अंदर दूसरे पार्ट में हम ये टॉपिक्स डिस्कस करेंगे। पहले पार्ट में हम पढ़ेंगे कि सांस्कृतिक विविधता का मतलब क्या है, सामुदायिक पहचान क्या होती है, इसकी विशेषताएं क्या है, इसका महत्व क्या है, राष्ट्र किसे कहा जाता है, क्षेत्रवाद क्या होता है, भारत में क्षेत्रवाद क्या है, अल्पसंख्यक समुदाय और उनके आरक्षण के बारे में पढ़ेंगे और उनसे संबंधित जानकारी लेंगे, और उसके बाद ये सारे टॉपिक्स कवर करेंगे हमारे सेकंड पार्ट में। तो शुरू करते हैं फटाफट से। सबसे पहले देखते हैं कि सांस्कृतिक विविधता का मतलब क्या होता है। तो देखो, सांस्कृतिक विविधता से अभिप्राय समाज में ऐसे वर्गों के होने से है जिनकी जीवन शैली, भाषा, रीति रिवाज, धार्मिक मान्यता आदि एक दूसरे से भिन्न होती है, यानी कि अलग अलग होती है। यानी सांस्कृतिक विविधता का मतलब है जब समाज में अलग अलग वर्ग रहते हो और हर वर्ग की जो जीवन शैली यानी जीवन जीने का तरीका है, उनकी जो भाषा है, ठीक है, उनकी जो जीवन जीने के रीति रिवाज है, उनकी जो धार्मिक मान्यता है, वो सब क्या हो, एक दूसरे से अलग अलग हो, तो इसी को बोला जाता है सांस्कृतिक विभिन्नता। इस भिन्नता के कारण इन विभिन्न वर्गों का जीवन जीने का तरीका, जीवन के लक्ष्य यानी जीवन में हासिल क्या करना है, और जीवन में उपस्थित चुनौतियां एक दूसरे से अलग अलग होती हैं। अब इसी वजह से क्या होता है कि ऐसे वर्गों और समूहों में सामंजस्य पैदा करना मुश्किल हो जाता है, और इसे ही सांस्कृतिक विविधता की क्या कहा जाता है, चुनौतियां माना जाता है। ठीक है, उदाहरण के लिए कोई एक कार्य ऐसा हो सकता है जो कि हिंदू धर्म के अंदर पवित्र माना जाए या फिर गलत माना जाए, और किसी अन्य धर्म में उसे सही या गलत माना जाए। यानी कोई ऐसा काम जो हिंदू धर्म में तो सही माना जाता है परंतु अन्य धर्मों में गलत माना जा सकता है, जैसे कि मूर्ति पूजा का आप उदाहरण ले सकते हो। तो इसी वजह से अब क्योंकि दोनों की मान्यताएं अलग अलग हैं, इस वजह से दोनों के बीच में कोऑर्डिनेशन करना मुश्किल हो जाता है। ठीक है, यही होती है क्या सांस्कृतिक विभिन्नता की चुनौतियां। तो जो अलग अलग धर्मों के जाति के लोग रहते हैं अलग अलग तरीकों से, वो क्या है, सांस्कृतिक विविधता है। और इसकी वजह से चुनौती क्यों आती है, क्योंकि उनके जीवन जीने का तरीका अलग अलग है। इसी वजह से कोई एक ऐसा काम हो सकता है जो किसी एक धर्म विशेष के लोगों को सही लगे पर दूसरों को गलत लगे, और इस वजह से उनके बीच में सामंजस्य पैदा करना क्या हो जाता है, मुश्किल हो जाता है। ठीक है, अब इसके बाद बात आती है, यानी हमें सांस्कृतिक विविधता समझ आ गई और हमें समझ आ गया कि उससे संबंधित चुनौतियां क्या है। तो अब बात आती है कि सामुदायिक पहचान क्या होती है, सामुदायिक पहचान किसे कहा जाता है। तो देखो, एक समुदाय का निर्माण ऐसे लोगों के समूह से होता है जो एक विशेष धर्म, भाषा, क्षेत्र और विचारधारा से आपस में जुड़े होते हैं। समुदाय होता क्या है, तो समुदाय का मतलब होता है ऐसे लोगों का समूह जो या तो किसी विशेष धर्म को फॉलो करते हैं, किसी विशेष भाषा को बोलते हैं, किसी विशेष क्षेत्र में रहते हैं या किसी विशेष विचारधारा के कारण आपस में जुड़े हैं, यानी जो किसी एक विशेषता के कारण क्या होते हैं, आपस में जुड़े होते हैं, ठीक है। जन्म के साथ ही एक व्यक्ति को एक विशेष पहचान मिल जाती है जो उस समुदाय से जुड़ी होती है जिसमें बच्चे का जन्म होता है। यानी अगर जब कोई बच्चा जन्म लेता है तो जन्म के साथ ही उसकी एक पहचान बन जाती है, ठीक है। मान लीजिए अगर कोई बच्चा है और उसने किसी ब्राह्मण के घर में जन्म लिया तो उसकी ये पहचान बन जाती है कि भाई वो क्या है, वो भी ब्राह्मण है और उसे समाज में क्या मिलेगा, एक अच्छा दर्जा, एक अच्छा सम्मान सम्मान मिलेगा, ठीक है। तो उसी चीज को देखते हुए बच्चे के जन्म के साथ ही उसे सामुदायिक पहचान मिल जाती है, यानी वो किस धर्म का है, कौन सी भाषा बोलेगा, किस क्षेत्र में है और किस विचारधारा से प्रभावित होगा। तो समुदाय का मतलब ऐसे लोगों का समूह जो एक विशेष धर्म, भाषा, क्षेत्र या विचारधारा से आपस में जुड़े हैं, और सामुदायिक पहचान का मतलब जो एक बच्चे को उसकी फैमिली की वजह से मिलती है, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक हमारा, सामुदायिक पहचान की विशेषताएं क्या होती हैं, यानी इस पहचान के अंदर खासियत क्या है, ठीक है। तो सबसे पहली खासियत तो यह है कि एक व्यक्ति के साथ उसके जन्म के साथ जुड़ी होती है, ठीक है भाई। तो जैसे ही बच्चा पैदा होता है ये डिसाइड हो जाता है कि वो किस समुदाय से बिलोंग करता है। दूसरा, ये अपनेपन पर आधारित होती है। अपनेपन पर आधारित होने का मतलब है कि इसके अंदर एक अपनापन होता है, ठीक है। यानी ये किसी व्यक्ति को इस वजह से नहीं मिलती क्योंकि उसने क्या किया, कोई उपलब्धि हासिल की है, बल्कि लोगों को क्या लगता है, इसमें अपनापन लगता है, ठीक है। इसके अलावा इसकी प्राप्ति किसी उपलब्धि के आधार पर नहीं होती, यानी किसी उपलब्धि के द्वारा इसे प्राप्त नहीं किया जाता। यानी आपको जीवन में डॉक्टर बनने के लिए भले ही बहुत सारी पढ़ाई करनी पड़े, बट बचपन में जिस जाति में आप पैदा हुए उसके लिए आपको कोई पढ़ाई नहीं करनी पड़ी होगी, ठीक है। तो इसी वजह से जो ये सामुदायिक पहचान होती है इसके लिए आपको कोई उपलब्धि, यानी इसको उपलब्ध करने के लिए, यानी इसे प्राप्त करने के लिए, ठीक है, कोई मेहनत नहीं करनी पड़ती, आपके साथ बचपन से ही जुड़ जाती है। और व्यक्ति की पसंद या नापसंद इसमें शामिल नहीं होती, यानी आपको पसंद हो चाहे ना पसंद हो, पर आप जिस जाति के अंदर पैदा हुए हो, जिस धर्म में पैदा हुए हो, जिस समाज में पैदा हुए हो, आप उसका अंग हो और वो आपकी पहचान का एक हिस्सा है। तो ये चार विशेषताएं मुख्य रूप से इसकी। आगे अगर हम देखें तो यहाँ तक हमने पढ़ लिया कि सांस्कृतिक विभिन्नता क्या होती है, उसकी चुनौतियां क्या क्या हैं। फिर हमने पढ़ा समुदाय क्या होता है, समुदाय की पहचान क्या होती है, उसकी चुनौतियां क्या क्या है, किस तरीके से एक व्यक्ति को सामुदायिक विशेषताएं मिलती हैं। अब हमें बात करनी है राष्ट्र के बारे में कि एक देश क्या होता है, राष्ट्र या देश किसे कहा जाता है। तो देखो, राष्ट्र एक विशेष प्रकार का समुदाय होता है, यानी ये भी क्या है, एक समुदाय है जिसका वर्णन तो हम कर सकते हैं आराम से, परंतु इसे परिभाषित नहीं कर सकते, ठीक है। यानी इसका वर्णन कर सकते हो आप कि भाई एक जगह है, एक क्षेत्र विशेष के लोग हैं, एक भाषा बोलते हैं, ठीक है, पर इसके लिए कोई परिभाषा देना क्या है, बहुत ज्यादा मुश्किल है। अब जैसे वर्तमान में हम देखें तो अलग अलग देश हैं, अलग अलग विशेषताओं के साथ अस्तित्व में बने हुए हैं, ठीक है। इनके अलग अलग विशेषताओं के अनुसार उनका वर्णन तो हम कर सकते हैं कि भाई जैसे कोई देश है जो वो क्या है, वो मुस्लिम्स का देश है, या कोई देश है वो विकसित देश है, या कोई ऐसा देश है जहाँ पर बौद्ध लोग रहते हैं, या कोई ऐसा देश है जो किसी पर्टिकुलर जगह पर है, तो उनकी विशेषताओं के आधार पर उनका वर्णन तो कर सकते हैं, पर इनकी परिभाषा का निर्माण करना बहुत ज्यादा मुश्किल है, ठीक है। क्यों? क्योंकि सबकी विशेषताएं अलग अलग है। उदाहरण के लिए अगर हम देखें तो विश्व में कई ऐसे देश हैं जो एक विशेष धर्म, भाषा या समान इतिहास के आधार, यानी समान इतिहास पर आधारित है, परंतु विश्व में कई ऐसे देश भी हैं जिनकी एक समान भाषा या धर्म या इतिहास नहीं है, तो परिभाषा कैसे दे? यानी कुछ देश तो ऐसे हैं जहां पर धर्म, भाषा या समान इतिहास है, पर कई देश ऐसे भी हैं जहां पर नहीं है, ठीक है, तो परिभाषा में वो फिट ही नहीं बैठते। कई राष्ट्र ऐसे हैं जहां पर एक भाषा मुख्य रूप से बोली जाती है, परंतु भाषा के आधार पर उन राष्ट्रों की पहचान नहीं की जा सकती, यानी उनको भाषा के आधार पर बनाया नहीं जा सकता। ठीक है, क्योंकि उनके अंदर कई अन्य भाषाएं भी बोली जाती है या वो भाषा कई और जगह भी बोली जाती है। जैसे अगर आपको मैं एक सिंपल सा उदाहरण दूं तो इंग्लिश यानी कि अंग्रेजी, तो अंग्रेजी मुख्य रूप से क्या आपको लगता है एक ही देश में बोली जाती है? नहीं, अन्य अन्य देशों में अलग अलग तरीके से बोली जाती है। तो अगर हम किसी देश को अंग्रेजी राष्ट्र कहें तो वो भी पूरी तरीके से सही नहीं होगा, क्योंकि वही अकेला देश नहीं है जहां पर क्या किया जा रहा है, अंग्रेजी बोली जा रही है। तो इससे आपको एक क्लियर हुआ होगा कि भाई राष्ट्र का वर्णन तो कर सकते हैं आप, यानी उसकी विशेषताएं बता सकते हैं, पर उसके लिए परिभाषा नहीं बना सकते। इसके बाद अगर हम देखें तो टॉपिक आता है क्षेत्रवाद। क्षेत्रवाद क्या होता है? देखो, क्षेत्रवाद एक अजीब सी सिचुएशन है। क्षेत्रवाद एक ऐसी स्थिति है जिसमें व्यक्ति अपने क्षेत्र से प्यार करता है और अन्य क्षेत्रों से नफरत करने लगता है। इसका जो सबसे सिंपल, साधारण और बढ़िया उदाहरण होगा वो ये होगा कि भाई जैसे आपने देखा होगा कि हम इंडिया में रहते हैं, ठीक है, और पाकिस्तान में भी लोग रहते हैं। तो अब जो पाकिस्तानी है उनके लिए इंडिया के लोग बुरे हैं और इंडिया वालों के लिए पाकिस्तानी लोग बुरे हैं, ऐसा क्यों है? ठीक है, ऐसी विचारधारा है लोगों की, ऐसा क्यों है? क्योंकि भाई इंडिया वाले अपने क्षेत्र को अच्छा समझते हैं और पाकिस्तान को बुरा समझते हैं। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो पाकिस्तान वाले अपने क्षेत्र को अच्छा समझते हैं और इंडिया को बुरा समझते हैं। तो क्या इंडिया या पाकिस्तान वाले बुरे हैं? नहीं, ऐसा नहीं है। ये क्या है? ये क्षेत्रवाद की समस्या है। यानी कि ऐसी स्थिति है जिसमें एक व्यक्ति अपने क्षेत्र से तो प्यार करता है, यानी इंडिया में रहने वाला व्यक्ति इंडिया से प्यार करता है, पाकिस्तान में रहने वाला पाकिस्तान से प्यार करता है, पर अगर हम दूसरी तरफ देखें तो वो दूसरे देश की क्या करता है, अवहेलना करता है। जैसे इंडिया वाले पाकिस्तान की बुराई करते हैं और पाकिस्तान वाले इंडिया की बुराई करते हैं या उससे नफरत करने लगते हैं। ठीक है, इसी को क्या कहा जाता है, क्षेत्रवाद कहा जाता है। इस स्थिति के कारण व्यक्ति अन्य क्षेत्रों के लोगों को अपने क्षेत्र में विदेशी समझने लगता है, यानी इसके अंदर क्या होता है कि वो अन्य क्षेत्रों के लोगों को हीन भावना से देखने लगता है, उन्हें बुरा समझने लगता है। इसके बाद अगर हम बात करें तो भारत और क्षेत्रवाद, यानी भारत में किस तरीके से क्षेत्रवाद है, तो भारत में सांस्कृतिक विविधता अधिक होने के कारण क्षेत्रवाद का प्रभाव ज्यादा है। देखो, आप सबको पता होगा कि हमारे देश के अंदर बहुत सारी भाषा बोलने वाले अलग अलग धर्मों के लोग रहते हैं, जिस वजह से हमारे यहाँ सांस्कृतिक विविधता बहुत ज्यादा है। अब भारत में क्षेत्रवाद जो है वो भाषा, संस्कृति और धर्म आदि में विविधता होने के कारण पाया जाता है, क्योंकि भाषाएं अलग अलग है, संस्कृति अलग है, सबके धर्म अलग है, तो इसी वजह से एक धर्म विशेष के लोग जहां पर रहते हैं उसे अपना क्षेत्र समझते हैं और कोई अन्य धर्म का व्यक्ति आ जाए तो उसे विदेशी समझते हैं या फिर अलग समझते हैं अपने से, तो इस वजह से क्षेत्रवाद पाया जाता है। ये क्षेत्रवाद भारतीय व्यवस्था के लिए एक बड़ी चुनौती है, क्योंकि इतनी विभिन्न इच्छाओं और मान्यताओं वाले लोगों को एक साथ रहने के लिए प्रेरित करना क्या है, बिल्कुल भी सरल कार्य नहीं है, क्योंकि देखो सबको अपना हित चाहिए, तो इतने सारे लोगों को एक साथ जोड़ के रखना, ठीक है, और उन्हें आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करना बहुत ज्यादा मुश्किल कार्य है। इसीलिए क्षेत्रवाद भारत के लिए क्या है, एक बहुत बड़ी चुनौती है। भारत का जो संघीय ढांचा है वो कुछ हद तक क्षेत्रवाद की समस्या को कम करता है। अब देखो, आपको पता होगा हमारे देश में संघीय ढांचा है, यानी कि केंद्र सरकार होती है, और उसके अंडर क्या होती है, राज्य सरकारें होती हैं। अब जो केंद्र सरकार होती है और जो राज्य सरकार होती है, केंद्र अपना काम करता है और राज्य अपने क्षेत्र पर काम करता है। इसके बाद स्थानीय शासन भी होता है। तो इससे क्या होता है, जो राज्य जो शासन है, ठीक है, वो छोटे छोटे इकाइयों के अंदर बढ़ जाता है, जिस वजह से हर इकाई अपने क्षेत्र पर ध्यान दे पाती है और सबकी जरूरतें पूरी हो पाती है। तो इस संघीय ढांचे की वजह से कुछ हद तक तो इसको कम किया जाता है, ठीक है, पर फिर भी कई ऐसी समस्याएं हैं जो अभी भी हमारे देश के अंदर बनी हुई हैं। इसके बाद जो हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक है वो आता है अल्पसंख्यकों के बारे में, यानी अल्पसंख्यक समुदाय और उनका आरक्षण। तो देखो अल्पसंख्यक समुदाय होते क्या हैं, सबसे पहले तो ये समझते हैं। तो समाज के वह समुदाय जिनकी संख्या धर्म या जाति के आधार पर क्या होती है, कम होती है, तो धर्म के आधार पर वो कम हो, ठीक है, या जाति के आधार पर कम हो, यानी अल्टीमेटली जिनकी संख्या क्या होती है, कम होती है, वो क्या कहलाते हैं, अल्पसंख्यक समुदाय कहलाते हैं। उदाहरण के लिए जैसे भारत में मुस्लिम हो गए, जैन हो गए, पारसी हो गए, तो धार्मिक रूप से इन सबकी जनसंख्या क्या है, कम है। तो इसी वजह से भारत में किसकी व्यवस्था की गई, आरक्षण की। तो आरक्षण का मतलब क्या है, देखो समाज के वंचित वर्गों को, वंचित वर्गों का मतलब यानी यही वर्ग जिनकी संख्या क्या है, कम है, इन वर्गों को समाज के संसाधनों में एक विशेष हिस्सा प्रदान करना, यानी समाज के संसाधनों के अंदर एक हिस्सा प्रदान करना क्या कहलाता है, आरक्षण कहलाता है। समाज में उपस्थित अल्पसंख्यक वर्गों के लिए आरक्षण एक अति आवश्यक व्यवस्था है, क्योंकि देखो उनकी संख्या कम है तो वो अपने आप अपना विकास कर सके ये तो बहुत ज्यादा मुश्किल है। तो इसी वजह से उन्हें क्या करना, उनके अधिकार दिलाना, ठीक है, उन्हें आगे बढ़ाने के लिए, प्रेरित करने के लिए क्या है, जो हमारा आरक्षण है वो बहुत ज्यादा जरूरी है। अब संख्या कम होने की वजह से जो अल्पसंख्यक समुदाय है वो राजनीतिक रूप से भी अपने हितों की पूर्ति नहीं कर पाते, क्योंकि आपको पता है कि हमारे यहाँ वो जीतता है जिसको वोट ज्यादा मिलते हैं। अब सोचो उनकी जनसंख्या ही कम है तो कैसे वो किसी ऐसे व्यक्ति को जिताएंगे जो उनका समर्थन करे, या कोई उनकी नेता बात सुनेगा ही क्यों, क्योंकि उनकी संख्या इतनी है ही नहीं है। तो इस वजह से राजनीतिक रूप से तो वो अपने हितों की पूर्ति नहीं कर पाते। इसी वजह से आरक्षण और विशेष प्रावधानों के द्वारा क्या होता है, अल्पसंख्यकों का विकास सुनिश्चित किया जाता है और किया जाना क्या है, जरूरी है। ठीक है, I hope कि यहाँ तक क्लियर होगा। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक क्या है। भारत में अगर हम देखें अल्पसंख्यक समुदाय के बारे में, तो अल्पसंख्यक समुदाय का विकास सामाजिक विकास के लिए सबसे जरूरी है कि जो अल्पसंख्यक है ये भी क्या है, हमारे समाज का हिस्सा, और अगर इनका विकास नहीं होगा तो देश का विकास करना क्या है, बहुत ज्यादा मुश्किल है। इसी वजह से भारतीय संविधान ने क्या किया, भारत में उपस्थित अल्पसंख्यकों के लिए विशेष प्रावधान किए। तो दो अनुच्छेद है हमारे संविधान के, पहला तो अनुच्छेद उनतीस और अनुच्छेद तीस, जिनके अंदर विशेष प्रावधान किए गए हैं। ठीक है, तो अनुच्छेद उनतीस में क्या कहा गया है, देखो अल्पसंख्यक समुदाय अपनी भाषा, लिपि और संस्कृति को बनाए रखने के लिए प्रयास कर सकते हैं ताकि उनका समुदाय क्या ना हो, समाप्त ना हो। और साथ ही साथ राज्य द्वारा संचालित किसी शिक्षा संस्था से किसी भी नागरिक को जाति, धर्म और भाषा के आधार पर वंचित नहीं किया जा सकता, यानी किसी भी व्यक्ति को इस आधार पर अलग नहीं रखा जा सकता कि वो किसी विशेष धर्म से बिलोंग करता है। ठीक है, दूसरा जो है वो क्या है, अनुच्छेद तीस के अंदर है, उसमें यह कहा गया है कि अल्पसंख्यक वर्ग को अपने धर्म या भाषा पर आधारित शिक्षा संस्थानों की स्थापना करने का अधिकार है, यानी वो चाहे तो अपने वर्ग का विकास करने, उसके भाषा का विकास करने, उसकी धार्मिक मान्यताओं का विकास करने के लिए शिक्षा संस्थाओं की स्थापना कर सकते हैं।
और इन शिक्षा संस्थाओं के साथ राज्य इस आधार पर भेदभाव नहीं कर सकता कि वह अल्पसंख्यक द्वारा बनाए गए, यानी उनके साथ बेसिकली इतना समझो कि कोई भेदभाव नहीं किया जा सकता। जैसा अन्य संस्थानों के साथ बर्ताव किया जाएगा वैसा ही इनके साथ भी किया जाएगा। ठीक है भाई, तो जो हमारा पहला पार्ट था वो यहाँ पर फिनिश हो जाता है। दूसरे पार्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, अगर आप कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेशन सबके लिए ओपन है, फटाफट से जाकर पूछो। We reply each and every comment of yours if you are asking something. अगर आप कोई क्वेश्चन पूछते हो तो आपको रिप्लाई जरूर मिलेगा। ठीक है, दोनों पार्ट्स बिल्कुल देख लेना, तभी चैप्टर समझ आएगा। पूरी प्लेलिस्ट का लिंक भी नीचे मिल जाएगा। ठीक है भाई, पूरी Sociology की प्लेलिस्ट का। ठीक है, इसी के साथ साथ नोट्स का लिंक, बिल्कुल डिटेल नोट्स है हमारी वेबसाइट पे, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया, उन्हें चेक कीजिएगा। अगर आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वगैरह या बाकी की वीडियोस वगैरह की अपडेट्स चाहते हैं तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो हमारा, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसी बहुत सारी वीडियोस हम डेली पोस्ट करते रहते हैं जो कि आपके लिए हेल्पफुल होंगी। और वीडियो को लाइक जरूर कर देना, क्योंकि आपका एक लाइक मोटिवेट करता है हमें ऐसी बहुत सारी वीडियोस बनाने के लिए। Thank you.